HIV window period in hindi, HIV window period three months और six months, HIV window period kitne din ka hota hai और hiv window period kya hota hai, इन सभी सवालों का जवाब आप इस video में जानेंगे। सबसे पहले देखते हैं hiv window period क्या होता है। यदि किसी इंसान के अंदर HIV का वायरस मान लो आज जाता है तो उस इंसान का आप कल या परसों HIV का टेस्ट कराएंगे तो यह रिपोर्ट पॉजिटिव नहीं आएगा। रिपोर्ट को पॉजिटिव बनने के लिए, HIV का रिपोर्ट लेबोरेटरी में पॉजिटिव आने के लिए कुछ दिन का इंतज़ार करना होता है और जो इंतज़ार करना होता है इसको कहते हैं hiv window period. तो सबसे पहले ये जानते हैं तो क्या ये सभी किस्म के window period, सभी टेस्ट के window period एक जैसे होते हैं या विभिन्न होते हैं? तो इसका जवाब है कि इसका विंडो, हर टेस्ट का window period अलग-अलग हो सकता है, डिपेंड करता है किस किस्म का टेस्ट का इस्तेमाल किया जाए। और सबसे बड़ी एक और कंफ्यूजन है कि naco hiv window period या WHO hiv window period या cdc hiv window period, तो इनमें से कौन सी गाइडलाइन को फॉलो किया जाए? तो सबसे अच्छी तरह से एक्सप्लेन कोई किया गया है तो वो अमेरिका की CDC यानी कि सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल की जो वेबसाइट से वहाँ पर ये window period clear cut समझाया गया है। तो हम आज उसी गाइडलाइंस को हिसाब से आगे देखेंगे। तो यदि किसी इंसान का एक्सपोजर हुआ है और उसको डाउट है कि HIV का वायरस उसके अंदर एंटर किया हो सकता है, तो याद रखिए शुरुआती सत्रह दिन सेवनटीन डेज किसी भी किस्म का टेस्ट का इस्तेमाल नहीं कर सकते। सेवनटीन डेज के बाद, सत्रह दिन के बाद आप HIV PCR test का जो window period सत्रह दिन का है उसके बाद आप किसी भी किस्म का इस टेस्ट को करा सकते हो। लेकिन याद रखिए आप पीसीआर डीएनए टेस्ट करा सकते हो या तो पीसीआर आरएनए टेस्ट करा सकते हो, लेकिन आपको HIV के निदान के लिए पीसीआर क्वांटिटेटिव टेस्ट का इस्तेमाल नहीं करना होता।
आपको HIV viral load test का इस्तेमाल HIV के निदान के लिए नहीं करना होता, आपको सिर्फ क्वालिटेटिव टेस्ट का इस्तेमाल करना होता है। तो ये HIV PCR qualitative test का window period 17 डेज यानी कि 17 दिन का होता है और इस 17 दिन के बाद आप टेस्ट करा सकते हो और यदि वो नेगेटिव आता है तो आपको वापस और कोई रिपोर्ट्स कराने की आवश्यकता नहीं है। ये टेस्ट विभिन्न दो नाम से अक्सर जाना जाता है, एक है HIV 1 DNA detector और दूसरा है HIV 1 proviral DNA qualitative test. इसके अलावा किसी और नाम से भी इसका लेबलिंग हो ऐसा हो सकता है। यह टेस्ट स्पेशल लेबोरेटरीज, जो बड़ी लेबोरेटरीज है, वहाँ पर ही उपलब्ध होती है और इस टेस्ट का कॉस्टिंग आमतौर पर दो हज़ार रुपये से लेकर चार हज़ार रुपये तक का होता है। यदि आपका एक्सपोजर 45 डेज अभी नहीं हुआ है, तो मान लीजिए 17 दिन से लेकर 45 डेज के बीच में हुआ है, तो आपको पीसीआर टेस्ट कराना है। और यदि आपके एक्सपोजर के 45 डेज हो चुके हैं तो आप HIV ELISA fourth generation test करा सकते हो, जिसके अंदर एंटीजन प्लस एंटीबॉडी दोनों डिटेक्ट होते हैं और यह टेस्ट HIV combo और HIV DO के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ पर हमने समझा कि HIV ELISA fourth generation test का window period है 45 days. HIV combo test यानी कि HIV DO test का window period है 45 डेज। तो आप 45 डेज के बाद कभी भी इस टेस्ट को करा सकते हो। यह टेस्ट बहुत सारी प्राइवेट लेबोरेटरीज में उपलब्ध होती है और उसका कॉस्टिंग औसतन 500 से 1000 रुपये तक का होता है। और यदि आपके एक्सपोजर का 90 दिन हो चुका है तो फिर आप HIV antibody test करा सकते हो और ये HIV ELISA third generation test का window period होता है 90 डेज यानी कि 90 दिन। तो ये जो 90 दिन का जो टेस्ट है वो विभिन्न और अलग-अलग किस्म के नाम से भी जाना जाता है, जैसे कि HIV 1 and 2 antibody, HIV rapid test, HIV antibody test, HIV card test, HIV trido test, HIV कॉम्बैट या तो किसी और नाम से भी जाना जा सकता है, लेकिन इसका प्रिंसिपल है एंटीबॉडी को डिटेक्ट करना। और एक्सपोजर के 90 दिन बाद हो चुका है तो आप ये एंटीबॉडी टेस्ट करा सकते हो। याद रखें, आपको हर किस्म का टेस्ट कराने की ज़रूरत नहीं है। इन तीन कैटेगरी है, सिंप्लीफाई कर समरी करता हूँ मैं। पहले सत्रह दिन कोई टेस्ट नहीं, यदि सत्रह दिन से 44 डे हुआ है तो आप पीसीआर क्वालिटेटिव टेस्ट करा लीजिए। 44 से नब्बे दिन हुआ है तो आप hiv combo test करा लीजिए, और नब्बे दिन से ज़्यादा हुआ है तो आप एंटीबॉडी टेस्ट करा लीजिए। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप 45 डेज के बाद पीसीआर टेस्ट नहीं करा सकते और 90 दिन के बाद HIV antigen antibody test नहीं करा सकते। करा तो सकते हो, लेकिन उसको कराने की ज़रूरत नहीं है। जब हमारे पास सिंपल टेस्ट से पता चल सकता है, जब हमें इजीली अवेलेबल टेस्ट से टेस्ट कर सकते हैं, तो आपको महंगे टेस्ट कराने की आवश्यकता नहीं है। लोग ये भी पूछते हैं कि HIV window period in India, तो याद रखिए हर देश के लिए, हर दुनिया के लिए HIV का window period हर टेस्ट के लिए एक जैसा ही होता है। विभिन्न देश के लिए और विभिन्न शहर के लोगों के लिए ये window period अलग-अलग नहीं होता है, वो एक जैसा ही होता है। तो ये सब प्रिंसिपल्स इस टेस्ट का जब window period डिफाइन करते हैं तब इसमें शामिल हो जाता है। तो याद रखिए, कभी भी एंटीबॉडी टेस्ट का window period तीन महीने से ज़्यादा नहीं होता है। और दूसरी महत्वपूर्ण चीज़, आपको इन तीन कैटेगरी में से कोई एक ही रिपोर्ट कराना है और एक ही बार कराना है, और वह रिपोर्ट्स नेगेटिव आ जाए तो आपको अन्य कोई रिपोर्ट वापस कराने की ज़रूरत नहीं है। और महत्वपूर्ण एक चेतावनी, एक्सपोजर से तीन दिन के भीतर PEP यानी कि पोस्ट एक्सपोजर प्रोफाइलैक्सिस मेडिसिन का इस्तेमाल से HIV होने से हम उसको रोक सकते हैं, लेकिन एक्सपोजर से तीन दिन के बाद किसी भी किस्म की दवाई, आयुर्वेदिक हो, एलोपैथी हो, एआरटी मेडिसिन हो, होम्योपैथिक मेडिसिन हो, जीन थेरापी हो या अन्य किसी किस्म की मेडिसिन या हर्बल दवाई हो, उससे HIV को नहीं रोका जा सकता। और HIV window period treatment, HIV window period medicine और window period treatment, ऐसा कोई शब्द दुनिया की किसी भी किस्म की किताब में नहीं है, किसी किस्म की गाइडलाइन में भी नहीं है। तो इस किस्म का किसी दवाई का प्रयोग ना करें और अपने आप को स्वास्थ्य और पैसे के रूप में होने वाले नुकसान से बचें। हमारा मिशन है HIV Exposure से जुड़ा हुआ आपका डर और दर्द को दूर करना, और हमारा विजन है HIV के बारे में आसान भाषा में आपको सच्ची और सही जानकारी देना। मैं HIV AIDS specialist doctor Ketan Ranpariya पिछले सत्रह सालों में बारह हजार से भी अधिक पेशेंट का कंसल्टेशन कर चुका हूँ। यह चैनल HIV के एक्सपर्ट डॉक्टर द्वारा संचालित है और यहाँ पर जानकारी विज्ञान के आधार पर दी जाती है, लेकिन याद रखिए, समय के साथ विज्ञान बदल सकता है। यहाँ पर कही गई बातें एक आम जानकारी के लिए है। कभी भी किसी भी किस्म की जानकारी को अपने जीवन में लागू करने से पहले HIV AIDS specialist doctor से व्यक्तिगत रूप से राय लेना अत्यंत आवश्यक है। HIV के सिम्टम्स के बारे में अधिक जानकारी के लिए लेफ्ट साइड के प्लेलिस्ट पर क्लिक करें और HIV के टेस्टिंग के बारे में अधिक जानकारी के लिए राइट साइड के प्लेलिस्ट पर क्लिक करें। Thank you.